एम्प्लॉयमेंट एक ऐसा चैप्टर है जिसके अंदर ज्यादा इन डेप्थ जाने की जरूरत नहीं है, बट ये टेक्निकलिटी मांगता है। यानी इसके साथ जो ये पूरी पीडीएफ है जो तुम्हारे पास डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल रहेगी, मेक श्योर हर एक वर्ड जो उसके अंदर है, हर एक कंटेंट जो उसके अंदर है, तुम बहुत ध्यान से पढ़ लो। एंड अगर तुम्हें भरोसा नहीं होता है तो जब एग्जाम हो जाएगा एग्जैक्टली ये पीडीएफ खोल के देखना, तुम्हें पता चलेगा कि क्यों मैंने बोला था, because मैं सारे सीक्रेट्स ऐसे रिवील नहीं कर सकता हूं। सो, आज एम्प्लॉयमेंट में मैं तुम्हें वो पढ़ाऊंगा जो कि गारंटेड पूछा ही जाएगा। इस चैप्टर से मैंने वो सब हटा दिया है जो तुमसे किसी भी हालत में नहीं पूछा जाएगा। That means जितना भी आएगा तुम्हारे एग्जाम में इस पर्टिकुलर पीडीएफ से ही आएगा। बेसिक कॉन्सेप्ट्स को सबसे पहले पढ़ना चालू करते हैं, क्योंकि अगेन हमारा फेलियर वहीं पे आता है बेसिक कॉन्सेप्ट्स के साथ, स्पेशली एम्प्लॉयमेंट में, जो कि हर कोई नहीं समझता है। तीन चीजें, वर्कर कौन होता है, लेबर फोर्स कौन होता है, वर्क फोर्स कौन होता है। पहली चीज तो वर्कर समझो, नाम से ही है, जो काम करता है वो वर्कर हुआ। An individual who is involved in some economic activity to earn a living. जो भी इंसान काम कर रहा है क्योंकि उसे कुछ पैसा कमाना है, इकोनॉमिक एक्टिविटी है, तुम लोग ये लिखना भूलते हो। Involve in some economic activity, तुम देख रहे हो मैं तारा सितारा भी बना देता हूं ताकि तुम्हें दिक्कत ना रहे। सो I am asking about कि एक टेक्निकल चीज याद रखो, whenever you are explaining worker, वो इकोनॉमिक एक्टिविटी में एंगेज होगा ताकि वो अपना घर बार चला सके, अर्न अ लिविंग मतलब रेगुलर कुछ पैसा कमा सके। Now labour force जब भी तुम सुनते हो तो तुम्हें लगता है लेबर फोर्स और वर्क फोर्स तो सेम ही हो गया। ना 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 ना, ना भाई नाम से पकड़ो। देखो मेरी क्या थी, मेरी अंग्रेजी वीक थी तो मैं हर चीज नाम से पकड़ता था। मैं समझ रहा हूं ये काम, लेबर फोर्स से मेरे को समझ में नहीं आ रहा काम, लेकिन मेरे को वर्क फोर्स से समझ में आ रहा है काम। तो वर्क फोर्स वो बंदा हो गया जो काम कर रहा है, लेबर फोर्स हो गए जो काम कर रहे हैं और जो काम करना चाहते हैं लेकिन काम नहीं मिल रहा है। तो ये सारे प्राणी हो गए, इकट्ठे प्राणी हो गए। The one who are looking for the job, they are not getting the job. Second, जो साथ में काम भी कर रहे हैं वो पूरे मिला के लेबर फोर्स है। लेकिन जब वर्क फोर्स की बात आएगी, number of persons who are actually employed at a particular time, जो एक्चुअली एम्प्लॉयड है, जो एक्चुअली काम कर रहे हैं, वो वर्क फोर्स होगा। वर्क है ना, वर्क, वर्क मतलब क्या हुआ भैया, काम हुआ ना। लेकिन लेबर फोर्स क्या कहता है कि इसके अंदर जो काम कर रहे हैं, जो वर्किंग है, वो तो आएंगे ही आएंगे, लेकिन उसके साथ ध्यान दीजिए मेरे भाइयों, उसके साथ साथ पर्सन्स सीकिंग एंड और अवेलेबल फॉर वर्क, जो पर्सन या तो ढूंढ रहा होगा सीकिंग, या फिर काम के लिए वो अवेलेबल है लेकिन उसको काम नहीं मिल रहा है, वो आ जाएंगे हमारे लेबर फोर्स के अंदर। मतलब याद रखना तुम्हें कंपैरेटिवली आसान है। तीन वर्कर, वर्कर हो गया इकोनॉमिक एक्टिविटी वाला, फिर हो गया लेबर फोर्स, लेबर फोर्स मतलब जो काम कर रहा है और जो काम ढूंढ रहा है। वर्क फोर्स सीधे सीधे कहता है कि जो काम कर रहा है वही वर्क फोर्स का पार्ट बनेगा। आ, मतलब मुझे नहीं लगता कि इसके बाद कोई तुम्हें कंफ्यूज कर सकता है कि अनएम्प्लॉयड कैसे निकालने। सिंपल सा तरीका है अनएम्प्लॉयड निकालने का।
पूरी लेबर फोर्स उठाओ, जो पूरी लेबर फोर्स है उसमें से जितने लोग वर्क फोर्स का पार्ट हैं, जो काम कर रहे हैं, जिनके पास काम है, जो रेगुलर बेसिस पे इकोनॉमिक एक्टिविटी करके अपने लिए पैसा अर्न कर रहे हैं, उनको माइनस कर दो, तुम्हारा अनएम्प्लॉयड पीपल आ जाएंगे, वो लोग आ जाएंगे जिनके पास काम नहीं है। मतलब लेबर फोर्स के अंदर तो दोनों होते हैं ना, तो अगर वर्क फोर्स हटा दूं, those who are working, तो जो बचेंगे वो कहलाएंगे बेटा सीकिंग फॉर जॉब वाले। सीकिंग भी है और अवेलेबल भी है, लेकिन इनको जॉब नहीं मिल रहा है, ये इसके अंदर आ जाएंगे, बचेंगे वही जो सीकिंग है एंड और अवेलेबल वाले जो है, यानी वर्कफोर्स हटा दिया जो लोग काम कर रहे हैं। तो अब अगर तुमसे कोई पूछता, मान लो पूछ ले तुमसे, अगर कोई पूछे कि भैया एम्प्लॉयमेंट भी तो समझाओ एक बार कि आखिर एम्प्लॉयमेंट का मतलब क्या हुआ। So employment is an activity which enables a person to earn means of life या मींस ऑफ लिविंग, जो भी तुम उसे बोलना चाहते हो। तो फिर तुम पूछोगे कि मैंने शुरुआत में वर्कर बताया था, यहां पे एम्प्लॉयमेंट बताया, दोनों तो सेम हुआ। एग्जैक्टली मैं यही समझाना चाहता हूं, यही टेक्निकलिटी है इस चैप्टर की कि पहले उस जमाने में वो लोग जो काम किया करते थे या किसी के भी अंडर काम करने वाले लोगों को वर्कर ही बुलाया जाता था, वो पहले का जमाना था। और ये जो आईईडी का एम्प्लॉयमेंट चैप्टर उठ के आया है, ये वही 1940s, 1930s के कॉन्सेप्ट हैं, जब माइक्रो मैक्रो economics का जन्म हो रहा था, जो तुम्हारा मैक्रो economics है। सो उस टाइम पे everyone was called as worker, हर किसी को वर्कर बुलाया जाता था। तो वर्कर वही है जो इकोनॉमिक एक्टिविटी में इन्वॉल्व है और लिविंग अर्न कर रहा है। एंड एम्प्लॉयमेंट वही वर्कर्स जब जॉब ढूंढ रहे होते हैं, जब पैसा कमा रहे होते हैं, जब चाहते हैं कि पैसा अर्न करें, जो चीज ढूंढ रहे होते हैं वो एम्प्लॉयमेंट होता है, जिसके थ्रू वर्कर कौन, काम करने वाला है, एम्प्लॉयमेंट कौन, वही जॉब, जॉब को एम्प्लॉयमेंट बोल दिया गया। तो वर्कर क्या ढूंढता है, जॉब ढूंढता है जिससे वो मींस ऑफ लिविंग अर्न कर सके। So I don't think so कि अब तुम्हें कोई प्रॉब्लम रह गई होगी। मैंने मीनिंग बहुत सिंपल बेसिस पे बता दिया, वर्कर कौन होता है और एम्प्लॉयमेंट क्या होता है। Worker the one who is who wants to earn living, employment में भी वही जो ढूंढते हैं लोग और जिसके थ्रू पैसा कमाना चाहते हैं। अच्छा, हाँ, मैंने ऐसा लग रहा है तुरंत तुरंत में बहुत बहुत ज़्यादा बोल दिया मैंने, ऐसा लग रहा है बैक टू बैक, है ना। सॉरी, वो मैं थोड़ा सा इन्वॉल्व होकर जब बोलना चालू करता हूँ मुझे ऐसा लगता है कि मैं बोलता चला जाऊँ। ठीक है यार, तो अब आते हैं सेल्फ एम्प्लॉयमेंट पे। क्या आखिर सेल्फ एम्प्लॉयमेंट क्या है? अच्छा, तुमने कॉबलर सुना होगा, वो जूते ठीक करने वाला, मोची जिसे कहते हैं। आ, तुमने सुना होगा आ, नाई को क्या बोलते हैं, बार्बर बोलते हैं अपन। फिर कोई छोटी मोटी समोसे कचौड़ी की दुकान चला रहा है, मिठाई वगैरह बना रहा है, या पोहे वगैरह बेचने वाला, पोहे जलेबी वगैरह बेचने वाला। तो मतलब जिसने अपने आप को, हॉकर्स हो गए, हॉकर वगैरह हो गए, यानी मेरा सिंपल कहना मतलब ये, जिन्होंने अपना छोटा मोटा बिजनेस खोल के रखा हो, छोटा मोटा व्यापार करते हो, बेटा उन लोगों को सेल्फ एम्प्लॉयमेंट कहते हैं। ठीक है, मैं बड़े बड़े कंपनीज, बड़े बड़े बिजनेस हाउसेस की बात नहीं कर रहा। सेल्फ एम्प्लॉयमेंट कहता है जब आप बहुत ही एक माइनर लेवल पे, बहुत ही छोटे लेवल पे अपने लिए काम करते हो, that is termed as self employment. Now workers who own and operate an enterprise to earn their livelihood. 52% workforce जो इंडिया का है वो सेल्फ एम्प्लॉयड है, सेल्फ एम्प्लॉयमेंट के तहत आता है।
फिर मेरे भाइयों तुम पूछोगे वेज एम्प्लॉयमेंट क्या है? यार देखो वेज एक ऐसा कॉन्सेप्ट है जिसपे मैं बहुत ऑन एंड ऑन तुम्हें बता सकता हूं, लेकिन अभी प्रिसाइजली जो तुम्हारे बोर्ड्स में पूछा जाएगा, 40 मार्क्स का आ रहा है तुम्हारा पेपर, उसमें से मेरे ख्याल से 18 मार्क का आईडी समथिंग what है, तो 18 मार्क के हिसाब से इतना याद रखो बस कि worker who sells his labour, एक ऐसा वर्कर जो अपनी फिजिकल लेबर बेच रहा है, मतलब काम करके देगा वो आपको, एंड अर्न्स इन रिटर्न, जिसके बदले में फिर वो कमाता है। नाउ ये जो होते हैं ये कैजुअल भी हो सकता है और ये रेगुलर भी हो सकता है। रेगुलर का मतलब रोजमर्रा में काम करने वाला इंसान भी हो सकता है, रेगुलर इंसान भी हो सकता है। या तो कैजुअल होगा, कभी काम करेगा कभी काम नहीं करेगा, या फिर रेगुलर हो सकता है जो रोजमर्रा में काम कर रहा हो। मतलब वर्कफोर्स को दो पार्ट में डिवाइड कर दिया। एक हो गया सेल्फ एम्प्लॉयमेंट वाला। सेल्फ एम्प्लॉयमेंट क्या कहता है? जो रोजमर्रा में अपना कोई बिजनेस करके, अपना कोई काम करके पैसा कमाता है। वेज एम्प्लॉयमेंट क्या कहता है? किसी के यहां पे जाकर आप अपना लेबर ऑफर करते हो। अगेन टेक्निकलिटी, तुम्हारे को रामचरितमानस लिखने से मार्क्स नहीं मिलेंगे, that means long answers लिखने से मार्क्स नहीं मिलेंगे, तुम्हें टेक्निकल आंसर्स लिखने से मार्क्स मिलेंगे, माइनस होंगे बोला था, मार्क्स मिलेंगे। तो वो टेक्निकल आंसर कहां से आएगा? When you know the technical, technical terms that will be used in your, uh, paper, जो तुम्हें लिखना पड़ेगा। तो अगेन जो अपना लेबर ऑफर करता है वो वेज एम्प्लॉयमेंट के अंदर आता है। ये लोग हो सकते हैं कैजुअल, ये, ये लोग हो सकते हैं रेगुलर, दोनों हो सकते हैं। कैजुअल कभी-कभी काम करने वाला, रेगुलर रोजमर्रा में काम करने वाला। अगर मैं नेक्स्ट पॉइंट पे आऊं ना, ग्रोथ एंड चेंजिंग स्ट्रक्चर के अंदर भारत के अंदर बोला जाता है कि भारत के अंदर जॉबलेस ग्रोथ है। मतलब ग्रोथ तो दिखती है लेकिन जॉबलेस ग्रोथ है। आउटपुट बढ़ रहा है इंडिया का, प्रोडक्शन बढ़ रहा है, प्रोडक्शन कैपेसिटी बढ़ रही है। भारत के अंदर डेवलपमेंट दिखता है कि हो रहा है, लेकिन एक टाइम पे ऐसा बोला जाता था कि भारत के अंदर जॉबलेस ग्रोथ है। दैट मीन्स सेक्टर्स तो बढ़ रहे हैं लेकिन लोग एम्प्लॉयड नहीं हो रहे हैं, लोगों की जॉब नहीं लग रही है, लोगों को जॉब नहीं मिल रहा है। तब भारत को बोला जाने लगा था भैया भारत एक ऐसा सेक्टर बनता जा रहा है जो कि जॉबलेस ग्रोथ दिखाता है, मतलब प्रोडक्शन बढ़ रहा है, कैपेसिटी बढ़ रही है, आउटपुट बढ़ रहा है, लेकिन जॉब्स नहीं निकल रहे हैं। सो जॉबलेस ग्रोथ है क्या, सुन लो। Situation when the economy is able to produce more goods, manufacturing ज्यादा हो रही है, ज्यादा सर्विसेज ऑफर की जा रही हैं without increase in employment opportunities, लेकिन एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज नहीं ग्रो हो रही हैं। मैं तुम्हें रीजन बताता हूं ताकि तुम ज्यादा रिलेट कर पाओ, मेरे से कनेक्ट कर पाओ, because technicality में क्या लिखना है वो तो मैंने तुम्हें बता दिया। इंडिया में प्रॉब्लम क्या है? लैक ऑफ एजुकेशन है। इंडिया में एजुकेशन को इतनी इंपॉर्टेंस नहीं दी, दी जाती है, एजुकेशन को इतनी प्रायोरिटी नहीं दी जाती। एंड then होता क्या है, जो बड़ी-बड़ी कंपनीज बैठी हुई हैं, they think like कि आप लोग, अब मैं कैसे बोलूं, you are not well educated enough और well trained enough to work for a good job, आप उस जॉब को करने के लिए सही हैं। और जो लोग बिना एजुकेशन के काम कर रहे हैं, प्रॉपर एजुकेशन के साथ नहीं काम कर रहे हैं, what companies are doing is, what companies were doing, बताता हूं अभी तो ठीक है फिर भी बहुत सिचुएशन, वो कंपनीज क्या करती थी, उन्हीं से एक्सटेंसिव काम निकलवाने लगती थी। Instead of giving a job to a new person, वो जो एग्जिस्टिंग उनके पास लेबर था वो उन्हीं से डबल ट्रिपल काम करवाने लगी। एंड तब जाके वहां हमारे इंडिया में जॉबलेस ग्रोथ दिखता था। Again because of lack of education. MBAs के साथ भी एक टाइम पे वही हुआ था। Now the scenario and situation is changing. Then There is overall growth, growth overall दिखती है जॉबलेस के अंदर, ठीक है, जो जॉबलेस ग्रोथ बोलते हैं ना जिसे हम, उसके अंदर ग्रोथ तो ओवरऑल है इकोनॉमी के अंदर, without corresponding expansion in employment opportunities. मतलब एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज का कोई एक्सपेंशन नहीं हो रहा है, ग्रोथ तो दिख रही है, मतलब हम मार्केट में जा रहे हैं, हम देख रहे हैं कि नई नई कंपनीज एग्जिस्टेंस में आ रही हैं, you know, ठीक है, वहां पे ग्रोथ के लिए एम्प्लॉयमेंट भी जनरेट हो रहा है, लेकिन जिस हिसाब से आउटपुट बढ़ रहा है ना, उस हिसाब से जॉब्स नहीं निकल के आ रहे हैं। मतलब ऐसा मत सोचना कि जॉबलेस ग्रोथ का मतलब है एक भी नया एम्प्लॉयमेंट नहीं निकल के आ रहा है, there is, but expansion term मैंने यूज किया, तभी मैं बोल रहा हूं कि तुम लोग के मार्क्स क्यों नहीं आते, क्योंकि तुम लोग उस लेवल पे पढ़ाई नहीं करते हो एंड फिर सोचते हो कि कोई तुम्हें बताए। अब जब मैं बता रहा हूं तो सुनो ना, तुम्हें सुनना ही तो है। मैंने क्या बोला कि करस्पॉन्डिंग एक्सपेंशन नहीं हो रहा है। तुम लोग गलत पढ़ के क्या चले जाओगे, गलत क्या लिख के आओगे, फिर बोलोगे आईडी में सब पढ़ा था, किसी ने मार्क्स ही नहीं दिए मुझे, लगता है लोग मुझसे प्यार नहीं करते। बात वो नहीं है, एक्सपेंशन का मतलब समझो तब जाके मार्क्स मिलेंगे। एक्सपेंशन सेज कि आपकी इकोनॉमी के अंदर ना जॉब्स में एक एक्सपोनेंशियल ग्रोथ दिखनी चाहिए, एक्सपेंशन सा दिखना चाहिए कि ओके बड़ी-बड़ी कंपनीज आ रही हैं, नई-नई इंडस्ट्री सेटअप हो रही है, देखो जॉब में क्या ग्रोथ रेट दिख रहा है। तो जॉब में क्या हो रहा था, एक इवन सा ग्राफ दिख रहा था, ऐसा एकदम एक्सपोनेंशियल ग्रोथ नहीं दिख रही थी, एक एक्सपेंशन नहीं दिख रहा था कि जॉब्स बहुत निकल के आ रही हैं, एक एक कंसिस्टेंट ग्राफ सा दिख रहा था। And that was the problematic thing, क्योंकि अगर ग्रोथ एक्सपोनेंशियल आ रही है तो जॉब्स भी एक्सपोनेंशियली बढ़नी चाहिए, जो कि नहीं हो रहा था। एंड मैं ऑनेस्टली बोलूं, मैं तुम्हें यही सिखाना चाह रहा था कि जो तुम्हारे मार्क्स कटेंगे वो कहां जाएंगे। इस जो टेबल को तुम देख रहे हो यहाँ पे, जो ट्रेंड देख रहे हो एम्प्लॉयमेंट सेक्टर का, इससे पहले का सब पढ़ना जरूरी था ताकि तुम इसका आंसर कर सको। ऑनेस्टली इस टेबल को मेरे को यहाँ पे अगर मैं नहीं भी लिखूं still you will be scoring full marks in employment chapter. लेकिन मैंने क्यों लिखा भैया, मार्केट डिमांड है ना, तुम्हें बेवकूफ भी तो बनाना है, तुम समझ रहे हो। तो इसका कोई मतलब नहीं है, मैं पढ़ाने को पढ़ा दूं, बट अगेन तुम्हें इससे पहले का पूरा याद होना चाहिए, तब जाके तुम्हारे लिए ये मैटर करेगा। हुआ क्या है, प्राइमरी सेक्टर जो हुआ करता था 74 से 60 से 48, हमारा प्राइमरी सेक्टर डिक्लाइन पे है। सेकेंडरी सेक्टर देखें 10, 15, 24, हमारा बढ़ रहा है सेकेंडरी सेक्टर। टर्शरी सेक्टर जो जॉब ओरिएंटेड सेक्टर है 14, 23, 26, ये भी बढ़ रहा है। आप क्या बोल सकते हो कि भैया प्राइमरी में डिक्लाइन हैवी है, सेकेंडरी में जो, आ, जो ग्रोथ है, मतलब जो हमारा फैक्ट्री होती है, इंडस्ट्रियल सेक्टर होता है, उसमें ग्रोथ एक्सपोनेंशियल है। लेकिन अगर आप वहीं टर्शरी सेक्टर में देखो तो यहां से यहां का लीप बहुत बड़ा है, लेकिन यहां से यहां तक का लीप बहुत कम है। मैंने सिखाया क्या, इसको याद नहीं करना है, तुम इसके पॉइंट्स खुद बना के लिख सकते हो। Growth in primary sector first point, growth in secondary sector second point, growth in tertiary sector third point, growth in Growth in tertiary sector is less than growth in secondary sector, fourth point. ऐसे फिफ्थ पॉइंट बता दो, ओवरऑल कंपैरिजन फिफ्थ पॉइंट। मतलब मैं कहना क्या चाहता हूं, you don't have to memorise this, ये बना बनाया आएगा और इसके बेसिस पे तुम्हें आंसर देना होगा। और तुम कैसे दोगे, because इससे पहले के मैं टॉपिक्स पढ़ा चुका हूं। Now you have a mindset, भैया ने बताया था ऐसे पढ़ना है, अगर तुमने वैसे पढ़ लिया तुम इसके आंसर्स ऐसे चुटकियों में लिख के आओगे कि yes, you know we have seen a rise in the secondary sector, industrialization is being done in India at a heavy rate, but we are not seeing the same amount of growth in the tertiary sector, the service class sector. ये सर्विस क्लास सेक्टर है जिसमें हम जॉब्स देखते हैं, तो 23 से सिर्फ 26% की ग्रोथ है, यहाँ पे मिलियंस में है ग्रोथ जो है। So we are not seeing that exponential growth in the tertiary sector, but we can see a very good growth in the secondary sector. अंग्रेजी झाड़नी है, लेकिन कब झाड़ पाओगे, जब तुमने इससे पहले की पूरी टेक्निकलिटी याद करके रखी है। कैजुअलाइजेशन ऑफ वर्कफोर्स की बात करूं तो समझो जरा मीनिंग क्या कहता है। प्रोसेस है, आप मूव कर रहे हो सेल्फ एम्प्लॉयमेंट से, जो अपना बिजनेस चला रहे थे उससे आप आगे जा रहे हो, मतलब उसको बंद करके कुछ नया चालू कर रहे हो। Then आप, अ, सेल्फ एम्प्लॉयमेंट के बाद रेगुलर सैलरीड एम्प्लॉयमेंट जो था, रेगुलर सैलरीड एम्प्लॉय मतलब किसी के अंडर काम कर रहे थे, आपको वेजेस वगैरह मिल रही थी रेगुलर बेसिस पे, आपने वो भी छोड़ दिया, आपने अपना बिजनेस सेल्फ एम्प्लॉयड जो थे उसको भी छोड़ दिया, एंड आप कैजुअल वेज वर्कफोर्स का पार्ट बन गए। Now let me explain you what is casual wage workforce. कहीं अगर थोड़ा बहुत काम निकल आया, प्रधानमंत्री, अ, स्वरोजगार योजना वगैरह निकल आया, या डेवलपमेंट होने लगा, विकास वगैरह होने लगा, गांव में रोड्स वगैरह बनने लगी, ब्रिजेस वगैरह बनने लगे, डैम्स वगैरह बनने लगे, तो वहां पे आप कैजुअली एम्प्लॉयड हो, कभी काम करते हो कभी काम नहीं करते हो। हमारे भारत में ये ट्रेंड देखने को मिला है और यही कैजुअलाइजेशन ऑफ वर्कफोर्स में एक्सप्लेन किया है। क्या तुम्हें ये पूरा टेबल याद रखना है? बिल्कुल नहीं। जो याद रखना है उसके रॉ नोट्स, कोर नोट्स, चुन्नू से नोट्स जो याद रखने वो इसमें है, डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं, ले लेना, उससे तुम्हारा पूरी तैयारी हो जाएगी। ये सब नहीं, इसमें सिर्फ अंग्रेजी झाड़नी है, टेक्निकलिटी भाई तुम्हारा पहले ही सिखा चुका है, तो गलती मत कर लेना, इसमें घंटों दे रहे हो because you have to remember every single point. हजार बार बोल दिया नहीं करना है। सो क्या बोला गया, कैसे कैजुअलाइजेशन दिख रहा है? पहला, decline in the rate of self employed people. भैया पहले 61% तक हुआ करते थे, 11-12 में सिर्फ 52% तक लोग बचे। रेगुलर सैलरीड एम्प्लॉय वैसे भी कम थे, अभी यहाँ पे कोई ऐसी एक्सपोनेंशियल ग्रोथ नहीं दिखी है। रेगुलर सैलरीड एम्प्लॉय में हाँ ग्रोथ है, लेकिन एक बार फॉल होके फिर ग्रोथ है जो कि इतनी ज्यादा नहीं कहलाएगी। और क्या होता है, इसको किससे रिलेट कर सकते हो तुम? बिकॉज इन इंडिया, सुन मेरी बात सुन लो, because in India you know output has been grown, new industries are coming in, this is a normal behaviour for regular salaried employee trend to come in. भैया नॉर्मल है, अगर हमारे इंडिया में आउटपुट बढ़ेगा तो इसमें थोड़ी बहुत ग्रोथ दिखेगी, but this is not the changing trend in India. The changing trend is casual workers. कहां 23% के आसपास हुआ करते थे, कहां 30% तक पहुंच गए, तो that means एक शिफ्ट अच्छा खासा देखने को मिला है। हाँ ये भी कह सकते हो, but there has been certain consequences, जहां, uh, 99 2000 में काफी इंक्रीज था, उसके हिसाब से तो थोड़ा सा फॉल हुआ है, but still having 30% of the rate in 2011-12 comparatively to regular and salaried employee, वो ज्यादा जरूरी दिखता है कि भैया इंपॉर्टेंट है, कैजुअल वर्कर्स बहुत ज्यादा हैं हमारे इंडिया में।
और अगर तुमने इस कॉन्टेक्स्ट में अपने आंसर लिख दिए, कीपिंग इन माइंड जो मैंने प्रीवियस टेक्निकलिटीज तुम्हें सिखाई हैं, कोई एक मार्क भी नहीं काट सकता है। तो मैं बता दूँ कि मैंने इन पूरे नोट्स को ऐसे क्यों बनाया है, बिकॉज जो प्रीवियसली मैंने पढ़ा है इसमें जितनी भी टेक्निकलिटीज पढ़ाई, तुम कोई किताब खोल के देख लो, you know, uh, कोई सैंपल पेपर बुक खोल के देख लो, वही सब कंटेंट आंसर लिखा हुआ है based on these tables. Answer वही मिलेगा जो पढ़ा है, टेक्निकलिटी वही मिलेगी, बस इस टेबल के बेसिस पे उसको रिफॉर्मेट कर दिया गया है, री आंसर कर दिया गया है, मतलब फिर से लिख दिया गया है उसे इनके टर्म्स में, इनके कंपैरिजन के टर्म्स में, this percent and that percent of you know, नहीं तो समझ गए ना तुम। तो तुम्हें क्या ध्यान रखना है, जो टेक्निकलिटी सिखा दी है इन टेबल्स के ऑटोमेटिकली आंसर कर दोगे, पॉइंट तुम्हें बनाना आता ही है। Fall in self employment, then, uh, a consistent, uh, a rise in maybe regular and salaried employee, R E G U L A R, हाँ, regular and salaried employee, casual workers जो थे, there has been a consistent rise बता सकते हो इन 2011-12 करके। Points you can make all by yourself, the only thing that you have to write under the content is technicality, भाई पहले ही बता चुका। अब देखो यार, इनफॉर्मलाइजेशन ऑफ इंडियन वर्कफोर्स का मतलब क्या हुआ, जो हमारा टोटल वर्कफोर्स बढ़ रहा है ना, जितने भी लोग काम करते हैं, मैं वर्कफोर्स का मीनिंग तुम्हें समझा चुका हूं, ठीक है। वर्कफोर्स मतलब जो वाकई में काम कर रहे हैं, I am not talking about the labour force, I am talking about the workforce, those who are actually employed, जो एक्चुअली काम कर रहे हैं। तो उनमें जब इनफॉर्मल सेक्टर का कंट्रीब्यूशन बढ़ना चालू हो जाता है, now you will ask what is informal sector, तो पहले मैं फॉर्मल बता देता हूं, फिर इनफॉर्मल बता देता हूं। वैसे इनफॉर्मल होता क्या है, वो छोटे-मोटे बिजनेस चालू हो जाते हैं जो, जो बहुत बड़े स्केल पे नहीं काम कर रहे हैं, those are basically informal sectors. So उनके अंदर वर्कफोर्स कंपैरेटिवली बढ़ रहा है ओवरऑल वर्कफोर्स के अंदर देखा जाए तो, ओवरऑल जो लोग काम कर रहे हैं उनके अंदर देखा जाए तो। टेक्निकलिटी दिमाग में रहना चाहिए, अंग्रेजी भी पड़ेगा भाई तुम्हारा। Situation where the proportion of the workforce, proportion मतलब एक तरह से रेशियो वर्कफोर्स का इन द इनफॉर्मल सेक्टर, जो वर्कफोर्स का रेशियो है इनफॉर्मल सेक्टर में out of the total workforce increases. भैया टोटल वर्कफोर्स में अगर इनफॉर्मल सेक्टर का वर्कफोर्स बढ़ रहा है, इनफॉर्मल सेक्टर में जो एक्चुअली एम्प्लॉयड है उनका रेशियो अगर बढ़ रहा है तो उसको बोला जाएगा इनफॉर्मलाइजेशन ऑफ इंडियन वर्कफोर्स। मतलब कहीं ना कहीं ये ट्रेंड देखा जा रहा है कि हमारी इंडियन वर्कफोर्स इनफॉर्मल सेक्टर में ज्यादा कम, काम कर रही है in comparison to the formal sector. Now formal और ऑर्गेनाइज सेक्टर क्या हुआ? All the public enterprises and private establishments which employ 10 or more hired workers are called formal sectors. यानी वो बड़े-बड़े पब्लिक एंटरप्राइजेस, वो प्राइवेट एस्टेब्लिशमेंट्स जो कि भैया 10 या 10 से ज्यादा लोगों को एम्प्लॉय करते हैं, उनको फॉर्मल सेक्टर कहा जाता है। अगेन टेक्निकलिटी याद रखना, कहां गया 10, ये रहा ना, 10 और मोर को एम्प्लॉय करते हैं, हायर्ड वर्कर्स होते हैं। हायर्ड मतलब वही आपने उठाया और डेली वेजेस बेसिस पे जैसे भी आपको रखना है आपने रख लिया, कई बार मंथली बेसिस पे भी सिस्टम चलता है। Now formal sector workers, formal sector workers वो होते हैं जो फॉर्मली काम करते हैं, मतलब वही इसी के अंदर काम करने वाले को फॉर्मल सेक्टर वर्कर्स कहा जाता है। Workers enjoy security benefits, obviously ये डेली से ज्यादा मैं तुम्हें बता दूं, मैंने डेली क्यों बोला, बिकॉज कुछ बिजनेसेस ऐसे होते हैं जो प्रोडक्शन बेसिस पे चलते हैं, तो वहां पे डेली बेसिस फॉर्मेट भी काम आता है, बट दो मिनट के लिए भूल जाते हैं और ये मान के चलते हैं कि यहाँ के वर्कर्स परमानेंट हैं, यहाँ के वर्कर्स रेगुलर बेसिस पे काम कर रहे हैं। तो इन वर्कर्स को ना जो सिक्योरिटी बेनिफिट्स हैं, चाहे मेडिकल हो गया, चाहे you know accommodation हो गया, घर वगैरह हो गया, वो खुद कंपनी करवा के दे सकती है। Only seven percent of the total workforce है, लेकिन ये ये दिक्कत है। और क्या ये याद रखना है परसेंटेज? हाँ, ये याद रख सकते हो, लेस देन टेन। क्या एग्जैक्ट सात प्रतिशत याद रखना है? जरूरी नहीं है। Less than ten percent of the total work force, work force, work force. ये क्यों बोला भाई ने तुम्हारे? ताकि याद रहे कि मैं लेबर फोर्स की बात ही नहीं कर रहा। This entire chapter is based on work force, not the labour force. Labour force सिर्फ किसके लिए था? इधर देखो आंखों में, इधर इधर इधर। लेबर फोर्स का के लिए था? जस्ट टू कैलकुलेट अनएम्प्लॉयड कितने होते हैं। मतलब अगर कोई तुमसे पूछता है कि वर्क फोर्स क्या है, तो भैया पूरा चैप्टर वर्क फोर्स पे बेस्ड है, लेबर फोर्स पे बेस्ड नहीं है। निकाल दिए दिमाग से तुम्हारे, खोपड़ी खाली हो गई। तो यहां पे वर्कफोर्स देख लो, यहां पे क्या बोला कि भैया सात प्रतिशत टोटल वर्कफोर्स का जो है वो हमारे ये फॉर्मल सेक्टर में बैठे हुए हैं, मतलब लेस देन टेन परसेंट बैठे हुए हैं फॉर्मल सेक्टर में। मैंने वापस से बोलना है, दिमाग खराब नहीं होना चाहिए तुम्हारा। सात प्रतिशत जो मैंने तुम्हें बोला वो क्या बोला मैंने, ये लेस देन टेन के अंदर भी काउंट हो सकता है। You don't have to remember exact seven percent. अब तुम पूछोगे कि इनफॉर्मल सेक्टर क्या हुआ, तो भैया जो दस से कम है, लेस देन दस लोगों से जो काम कर रहे हैं वो हो गया आपका informal sector. All those private enterprises. अब मैं यहां पे भी बोलूंगा कि तुम्हें क्या याद रखना है, बताओ। वर्क फोर्स ही याद रखना है, उसके अलावा कुछ भी याद नहीं रखना है। So workers who work in such enterprises are known as informal sector workers, उनको इनफॉर्मल सेक्टर वर्कर नाम दिया जाता है। नब्बे प्र-, देखो यही भाई तुम्हारा सिखाना चाहता है। मैंने यहां पे ninety percent of the employment is found in the unorganised sector, यहां पे मैंने ये लिखा है। मैंने तुम्हें एग्जैक्ट फिगर नहीं दिया है। अगर मैं वहां पे बोल रहा हूं less than ten percent in the formal sector, मैं तुम्हें यहां पे बोल रहा हूं around ninety percent in the unorganised sector. कितना क्लियर है ये चीज, यानी ये समझाता है cbse ने कभी नहीं बोला they will be asking for percentages. अब बोलोगे हाँ ये भी नहीं बोला कि नहीं पूछेंगे, I know, but एक लॉजिक होता है। cbse को ये भी देखना है कि सबको पास करना है, and there is certain logics that play around, and हम लोगों को वो लॉजिक्स पता है। So nobody will be asking you the exact percentage, बताओ, क्योंकि चार बुक उठाओगे चार अलग परसेंटेज मिलेंगे। So don't go with the percentage less than ten in the formal sector, अब around ninety percent in the unorganised और इनफॉर्मल सेक्टर के अंदर आ जाएगा। और मेल वर्कर्स जो हैं वो सिक्सटी नाइन परसेंट के अराउंड आते हैं, तो around seventy percent you can also write के मेल वर्कर्स जो हैं अराउंड सेवेंटी परसेंट के अराउंड रहते हैं इनफॉर्मल सेक्टर के अंदर। मैंने क्या बोला था, मैंने एग्जैक्टली बोला था कि ये पूरी मैं मीम बनूंगा सीरीज किस चीज पे बेस्ड है, कि तुमसे रगड़ वगड़ मेहनत नहीं करवानी, तुमसे उतनी करवानी जितनी जरूरी है। और ये मैं मीम बनूंगा सीरीज का आईडी का जो पहला वीडियो है, ये तुम्हें यही ज्ञान देने आया है। ये आलतू फालतू टेबल के चक्करों में जो पढ़ रहे हैं ना, वो अपने मार्क्स डेली लूज कर रहे हैं। अब मैंने चालाकी से तुम्हें ऑलरेडी पहले से ही बता दिया कि उसके अंदर क्या टेक्निकलिटी में याद रखना है। तुम्हें मालूम है वो वर्डिंग्स तक क्या है जो तुम्हें याद रखना है, उसके बेसिस पे तुम इस टेबल का आंसर दे सकते हो कि भैया फॉर्मल सेक्टर में मेल जो है वो नियर अबाउट 24 मिलियंस है, फीमेल 6 मिलियन है, टोटल ये 30 मिलियन हो गया फॉर्मल सेक्टर के अंदर। इनफॉर्मल सेक्टर के अंदर 306 मिलियन मेल है, इनफॉर्मल सेक्टर काउंटिंग देखो तुम जरा यहाँ पे 137 फीमेल है एंड टोटल में देखा जाए तो 443 की वर्कफोर्स है, 443 मिलियन की है। तो ये सब ना ये, ये दिया रहेगा क्वेश्चन में, तुम्हें इसके बेसिस पे आंसर करना है। और तुम क्या करोगे, क्योंकि तुम्हारा पूरा ध्यान, मतलब तीर्थ मैं सही बता रहा हूं, इनका पूरा ध्यान क्या है कि मेरे को तो टेबल याद करना है, मेरे को उसके अंदर का एक्सप्लेनेशन याद करना है। They will forget कि उसके अंदर वर्ड कौन सा यूज करना है, वर्कफोर्स। मतलब अगर तुम वो सब ध्यान नहीं रखोगे ना कि okay I have to use the term workforce, लिख के क्या हो गया लेबर फोर्स, लिख के क्या हो गया वर्कर्स, गए तुम्हारे मार्क्स, बिल्कुल गए। तुमने यहां पे कहीं नहीं देखा, कहीं नहीं लिखा, कहीं इनफॉर्मल सेक्टर लिख के आए, कभी अनऑर्गेनाइज सेक्टर यूज नहीं किया, इनफॉर्मल वर्कर्स यूज नहीं किया term, you know near about 10% जो है वो फॉर्मल सेक्टर में है, वो टर्म यूज नहीं किया। अगर तुमने वो टेक्निकलिटी यूज नहीं की, गए तुम्हारे मार्क्स। और तुम सोच रहे होगे कि मेरे को टेबल नहीं, अबे टेबल का खेल ही नहीं है। That is what hashtag MMB। अगर सुन लिया है तो लाइक जरूर कर देना भाई वीडियो को। हाँ तो मेरे भाइयों, मीनिंग ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट क्या हुआ? अब तुम्हें अनएम्प्लॉयमेंट समझना पड़ेगा ना, क्योंकि ये भी तो एक चीज है। तो भैया मैंने तो तुम्हें सिखाया था कि अनएम्प्लॉयमेंट इस चैप्टर के अंदर वो जो लेबर फोर्स वर्ड यूज किया था वो किसी काम का नहीं था। Labour force was just to determine कि कितने अनएम्प्लॉयड होते हैं। क्यों? क्योंकि चैप्टर के अंदर एक टॉपिक है अनएम्प्लॉयमेंट, है ना, ये रहा चैप्टर के अंदर एक टॉपिक है अनएम्प्लॉयमेंट, तो उसके लिए भी तो कोई फॉर्मूला होना चाहिए। तो लेबर फोर्स के तहत वो फॉर्मूला आपको दिया गया था। लेबर फोर्स में से वर्क फोर्स हटा दो तो तुम्हारा अनएम्प्लॉयड लोग आ जाते हैं, सिर्फ उसके लिए वो फॉर्मूला था। सोचो तुम। सो अनएम्प्लॉयमेंट एक सिचुएशन है जहां पे people are willing to work at existing wage rate, जो भी पैसा दे रहा है सामने वाला काम करने को तैयार है, but do not get work, लेकिन उनको काम नहीं मिलता है। ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है when it comes to unemployment. Now आखिर हम अनएम्प्लॉयमेंट का डेटा कहां से उठाते हैं? सबसे पहली चीज तो सेंसस से उठाते हैं, ठीक है, नसो से उठाते हैं, नेशनल सैंपल सर्वे ऑर्गेनाइजेशन के थ्रू उठाते हैं, directorate general, uh, directorate general of employment and training से उठाते हैं। ये सिर्फ आपके नोट्स हैं जो आपको पता होना चाहिए, बस आप इनको एक बार, मतलब आपके पास पीडीएफ आ जाएगी, देख लेना बस। डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट, ये खड़े हैं ना चूरन खा रहे हैं हमारे पीछे, बढ़िया कैमरे के पीछे खड़े हो गए, चूरन खा, मसाले वाले चूरन खा, फिर हवाओं में ये घुट-, घ-, घटाएं घोलेंगे, पीछे चूरन खाया जा रहा है, यहाँ हम शूट कर रहे हैं तो वो डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट, इनको लगता है ये काम कर रहे हैं बट ये काम नहीं कर रहे। तो डिस्ग क्या
कैमरा बंद हो गया ना फिर करते रहना ही है ना।
अच्छा डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट क्या कहता है? State in which more people are engaged in work than are really needed. Disguise के अंदर क्या होता है, ज्यादा लोग काम कर रहे हैं जितनों की जरूरत भी नहीं है, उससे ज्यादा लोग तो लगता है कि काम कर रहे हैं बट एक्चुअल में काम नहीं हो रहा। इंडिया में ऐसा बहुत देखा जाता है। Now main problem क्या है, all seem to be employed but contribution of extra workforce is zero. मतलब यहां पे हुआ क्या, ये दो लोगों का नुकसान करा रहे हैं। एक मालिक को तो खैर घंटा फर्क नहीं पड़ता, लेकिन हाँ दूसरा जो एग्जिस्टिंग एम्प्लॉयड है ना, उनके साथ ये जो नए लोग एम्प्लॉयड हो गए, ये उनका नुकसान करा रहे हैं, क्योंकि फिर वेजेस सबकी डाउन हो जाती है, क्योंकि सबको एक ही काम चाहिए, तो फिर सब लोगों की वेजेस, उन लेबर को मिलने वाला पैसा कम हो जाता है। लेकिन हाँ ये जो एक्स्ट्रा वर्कफोर्स बढ़ा है, इनका कॉन्ट्रीब्यूशन कुछ खास रहता नहीं है। नाउ फिर दूसरा आता है यहाँ पे seasonal unemployment. So occurs when people are unable to find jobs during some months of the year. मतलब इसके अंदर क्या हुआ, कुछ महीने तो आपको जॉब मिल रहा है, लेकिन कुछ महीने आपको जॉब नहीं मिल रहा है, वो सीजनल अनएम्प्लॉयमेंट हो जाता है। एंड लास्ट आपका open unemployment, economic phenomena in which persons are able and willing to work at prevailing wage rate but fail to work और get work, fail to get work. मतलब जो ओपन अनएम्प्लॉयमेंट है, ये टिपिकल डेफिनेशन है जो एक्चुअल अनएम्प्लॉयमेंट होता है कि ये काम करना चाहते हैं, ये एग्जिस्टिंग वेज रेट पे भी एग्री करते हैं, but still they are not getting the job, ये हमारा ओपन अनएम्प्लॉयमेंट होता है। सो, uh, यहाँ पे कुछ और भी बोला है क्या? मेरे ख्याल से तो नहीं, यही बस इतना ही है कि one, uh, unemploy-, one unemployment is different from disguised. ये ओपन बोलना चाहता था मैं, वन लिख दिया मैंने यहाँ पे, सॉरी। जो ये ओपन होता है ना, ओपन अनएम्प्लॉयमेंट जो होता है वो डिफरेंट होता है डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट से। क्यों? Let me tell you a very good reason. Because open unemployment बोलता है कि आपको काम ही नहीं मिल रहा है एग्जिस्टिंग वेज रेट, रेट पे, क्योंकि ये डिफरेंस आ सकता है, इसलिए मैंने ये मेंशन करके यहाँ पे रखा हुआ था। Open unemployment, you are not getting job in any way. Disguised में क्या फायदा है तुम्हें? At least you are getting the job although your output और कंट्रीब्यूशन is zero. मतलब तुम्हारा कंट्रीब्यूशन जीरो है वहां पे, तुम कुछ ऐसा इतना काम नहीं कर रहे हो और नहीं तुम्हें, तुम्हें बहुत ज्यादा पैसा मिल रहा है, but still at least for calling sake तुम डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयड हो, मतलब जॉब तो है तुम्हारे पास, यहां तो तुम्हारे पास जॉब ही नहीं है ओपन अनएम्प्लॉयमेंट में। Now causes of unemployment की बात करूं अगर, सबसे पहले आ जाता है slow rate of economic growth. अगर हमारे भारत की इकोनॉमिक ग्रोथ ही कम है, आउटपुट और प्रोडक्शन ही नहीं बढ़ रहा है, तो एम्प्लॉयमेंट भी नहीं बढ़ेगा। Actual growth rate always lies far below the target rate in 5 year planning. मतलब जो हमारा ग्रोथ रेट हम इंडिया में सोच के चलते हैं ना कि ये होगा वो होगा, तो ये याद रखना, हम हमेशा जो ग्रोथ रेट हमने जो भी टारगेट किया है वो हम हमेशा 5 ईयर प्लानिंग जो हमारी होती है ना, उसमें हम हमेशा ही पीछे चलते आए। कभी ऐसा नहीं हुआ है कि हमने अपनी एक्सपेक्टेशंस को एक्सीड कर लिया हो। तो जब हमारा ग्रोथ रेट ही स्लो है तो हमारे यहाँ जॉब्स इतनी अच्छे से नहीं निकल के आ पाएंगी और अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ेगा ही। Then comes population explosion. लोग अवेयर ही नहीं है, लोग ये नहीं सोचते कि भैया बच्चे दो ही अच्छे, कोई कोई कैटेगराइजेशन कर लें या अपने हिसाब से चीज़ें लेके चलें, लेकिन नहीं, ऐसा नहीं है। जितने लोग इलिटरेट हैं, जितने लोगों को नॉलेज नहीं है, वहाँ पे आज भी आप, अ, ऐसे काफ़ी सारी जगह पे देखेंगे जहाँ आपको ये प्रॉब्लम सबसे ज़्यादा देखने को मिल रही है। Rapid rate of population growth, another cause of increasing unemployment. Under developed agriculture, एक और चीज़, सरकार यहाँ पे क्या कर रही है, कोशिश पूरी कर रही है, लेकिन फिर सरकार की स्कीम्स बिगड़ जाती हैं एंड एग्रीकल्चर के अंदर वो एडवांसमेंट नहीं आ पाता। सरकार सोचती है कि कानून चेंज कर देंगे सब ठीक हो जाएगा, लेकिन नहीं, आप मार्केट ठीक करना चाहते हैं, आप कानून ठीक करना चाहते हैं, उससे पहले आपको एग्रीकल्चर को इंफ्रा देना पड़ेगा ताकि वहां पे ग्रोथ दिख सके। Now fourth point आ जाता है डिफेक्टिव एजुकेशनल सिस्टम। ऑब्वियसली तुम जानते ही हो, चलो छोड़ो क्या ही बात करना, बट हाँ एजुकेशन सिस्टम के अंदर उतना प्रॉपरली एजुकेशन नहीं दिया जाता जिससे कि एक बच्चा जो है वो you know अपनी लाइफ में सोच सके कि मेरे को कुछ बहुत बड़ा ग्रो करना है, you know धीरे धीरे सीख पाता है वो, बहुत अर्ली स्टेजेस से उसको सिखाया भी नहीं जाता कि क्या करना है उसको लाइफ में। Then slow growth of industry, हमारे यहाँ इंडिया में शॉर्टेज है कैपिटल की, मॉडर्नाइजेशन इतना नहीं है, एडवांस टेक इतना यूज नहीं होता है, हम एग्रीकल्चर ड्रिवन सोसाइटी रहे मोस्टली, तो वो दिखता है यार कि हमारी इंडस्ट्रियल ग्रोथ रेट जो है वो कंपैरेटिवली बहुत स्लो है। मोदी गवर्नमेंट आने के बाद जो मेक इन इंडिया प्रोजेक्ट्स हैं, अब मानो ना मानो, I don't believe in political parties, but हाँ वो ग्रोथ कहीं ना कहीं बड़ी है, बट स्टिल अपन बहुत पीछे हैं इंडस्ट्रियलाइजेशन से, जो एक्चुअल में इंडिया को नीड है आज के टाइम पे। एंड फाइनली रेमेडीज की बात करें तो सबसे पहले तो हमें भारत के अंदर जीडीपी बढ़ाना जरूरी है, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट बढ़ाना जरूर, जरूरी है, रेट ऑफ जीडीपी बढ़ना जरूरी है, इंडिया में आउटपुट बढ़ना जरूरी है, तभी ग्रोथ बढ़ेगी। एंड तभी मैंने बोला कि इंडिया का make in project, made in India project बहुत, मेक इन इंडिया प्रोजेक्ट बहुत ज्यादा जरूरी था, because वरना अगर आज हमारी हालत शायद श्रीलंका जैसी होती जो अभी उधर पे हो रही है। सो एग्रीगेट एम्प्लॉयमेंट प्रॉब्लम्स जो हैं can be resolved, can be solve, resolve, जो भी तुम बोलना चाहते हो, through the process of accelerated growth. मतलब अगर हमारे इंडिया में प्रॉपर इंडस्ट्रियलाइजेशन हो, प्रॉपर मैन्युफैक्चरिंग हो, तो वहां पे जो वर्कफोर्स है वो भी बढ़ेगा। एंड इसलिए मुझे ऐसा लगता है कि जो अभी ईवी मार्केट आने वाला है, आगे जो ट्रेंड देख रहे हो तुम इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स का, वहां पे इंडिया हब बन सकता है। और ये जो जीडीपी की हमारी स्लो रेट ऑफ जीडीपी जो है, ये शायद कहीं ना कहीं किसी ना किसी हद तक प्रॉब्लम सॉल्व करके दे। So growth rate of GDP between eight to nine percent है, आ, ये हमें नीडेड है आज के टाइम पे, आठ से नौ प्रतिशत के बीच में, to achieve a significant improvement in the employment situation. इससे वो एम्प्लॉयमेंट सिचुएशन को हम एटलीस्ट एड्रेस कर सकते हैं, सॉल्व नहीं हो जाएगी लेकिन फिर भी एड्रेस हो जाएगी कि चलो कुछ ना कुछ किया जा रहा है for employment generation, employment growth. और मैंने क्या बताया था, एक्सपेंशन, एक्सपेंशन ही अपन ने यूज किया था ना, एम्प्लॉयमेंट का एक्सपेंशन, वो उस चीज में हेल्प मिल पाएगी। Finally control and population growth, बहुत ज्यादा इसके अंदर नहीं लिखना है, हमें अवेयरनेस फैलानी पड़ेगी तब जाके रिसोर्सेज को लिमिटेड लोग यूज कर पाएंगे। अभी लोग ही जब बढ़ते चले जाएंगे तो रिसोर्सेज तो वैसे ही लिमिटेड हैं। Then development of agricultural sector, अगर इंडिया के अंदर वाकई में वो बैलेंस्ड ग्रोथ देखनी है तो जो हम एग्रीकल्चर सेक्टर को हर बार इग्नोर कर देते हैं ना कि यहां से क्या ही एम्प्लॉयमेंट आएगा, यहां पे क्या ही रिटर्न्स मिलेंगे, आप बस टेक्नोलॉजी एडवांस करो, उसको फाइनेंशियल कैपिटल सपोर्ट दो एग्रीकल्चर सेक्टर को, आपको यहाँ पे ग्रोथ मिलना चालू हो जाएगी, क्वालिटी ऑफ एम्प्लॉयमेंट जो एग्जिस्टिंग लेबर फोर्स है वो मिलना चालू हो जाएगा उनको। Then creation of self employment opportunities, सरकार ने ऐसी बात तो की है, uh, काफी सारी ऐसी स्कीम्स भी चलाई हैं जिसमें अगर आप खुद का कोई बिजनेस खोलते हो, कोई आइडिया आपके पास बहुत अच्छा है तो सरकार आपको फाइनेंस कराने को तैयार है, आप सेल्फ एम्प्लॉयड हो सकते हो, आप अपना काम चालू कर सकते हो, सरकार उसमें हेल्प कर रही है, मदद कर रही है, तो गवर्नमेंट प्रोवाइड कर रही है वैसे तो फाइनेंशियल असिस्टेंस, लेकिन इसको बहुत बड़े लेवल पे करना जरूरी है, ना कि छोटे लेवल पे। Then स्पेशल एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज बनना जरूरी है। यहां पे क्या होगा, स्पेशल एम्प्लॉयमेंट प्रोग्राम्स जो होंगे which aims at providing wage employment और self employment opportunities should be implemented. ऐसे एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंजेस डेवलप होना जरूरी है, ऐसे एम्प्लॉयमेंट प्रोग्राम्स आना जरूरी है जहां पे जो वेज एम्प्लॉयमेंट है और सेल्फ एम्प्लॉयमेंट जो है वो अपॉर्चुनिटीज दी जा सके, वहां पे आप ग्रो हो सको। अच्छा ठीक है, तो government policies and employment generation जो है तुम्हें लगेगा कि बहुत ज्यादा इसके अंदर पढ़ना है, बट ऑनेस्टली मैं बता रहा हूं ये दो पॉइंट से ज्यादा कुछ मत पढ़ना। एक तो हो गया government provides direct employment, government direct employment provide कर रही है by employing people in various departments for administrative purposes. सरकार खुद ही जॉब अपॉर्चुनिटीज दे रही है, पहली गवर्नमेंट पॉलिसी हो गई, ठीक है। दूसरा कैसे एम्प्लॉयमेंट जनरेट कर रही है, with increase in output of goods and services of the government enterprises. सरकार के एंटरप्राइजेस का अगर आउटपुट ग्रो किया जाए, private sectors providing raw material to government enterprises will also raise their output, this will increase the employment. मतलब सरकार जहां पे भी प्रोडक्शन कर रही है, सरकार जहां पे भी आउटपुट लेके आ रही है, वहां पे अगर सरकार भी आउटपुट का प्रोडक्शन बढ़ा दे, आउटपुट का प्रोडक्शन बोल रहा हूं, आउटपुट को इंक्रीज कर देती है, तो इनडायरेक्टली यहां पे एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज बढ़ जाएंगी। फिर एम्प्लॉयमेंट जनरेशन प्रोग्राम्स क्या बोलते हैं, गवर्नमेंट चाहती है कि पॉवर्टी एलिवेट हो सबसे पहले तो, ठीक है, एम्प्लॉयमेंट जनरेशन प्रोग्राम्स के through. All these programs aim at providing employment services in primary health, education, rural shelter etcetera. मतलब ये सारे प्रोग्राम्स जो हैं ये चाहते हैं कि आपकी बेसिक प्राइमरी हेल्थ की तरफ काम किया जाए, जितनी भी एम्प्लॉयमेंट जनरेशन प्रोग्राम्स हैं, ताकि एटलीस्ट वो बेसिक आपको हेल्थ फैसिलिटीज मिल सके, एजुकेशन मिल सके, बेसिकली रूरल सेक्टर को डेवलप किया जा सके। मतलब ये छोटी-छोटी चीजों को ध्यान रख के ये एम्प्लॉयमेंट जनरेशन प्रोग्राम्स को लेके आए हैं। Finally, uh, these programs also aim to assist people in buying income and employment generating assets, development community assets and construction of houses and sanitation. मतलब मैं हिंदी बता देता हूं ताकि तुम लोग इसको बहुत अच्छे से पढ़ लो, ठीक है। इन्होंने क्या बोला, ये जो प्रोग्राम्स हैं ये पीपल को असिस्ट करते हैं, लोगों को, ताकि वो एम्प्लॉयमेंट और इनकम जनरेट करने वाले एसेट्स को खरीदें। मतलब ऐसे एसेट्स को लें जिनसे वो रोजगार निकाल सके, रोजमर्रा की नीड्स निकाल सके, मतलब उनसे कोई भी चीज प्रोडक्ट को प्रोड्यूस करके। डेवलपमेंट कम्युनिटी एसेट्स मतलब वही हो गया, रोड्स बना देना, हेल्थ इंफ्रा खड़ा कर देना, एजुकेशन सिस्टम खड़ी कर देना, ये बेसिक बेसिक चीजें वहां पे कंप्लीट करना। And construction of houses and sanitation, स्वच्छता अभियान तुमने सुना ही होगा, हाउसेस को कंस्ट्रक्ट कराना, इन सब में, इन सबसे एम्प्लॉयमेंट जनरेट किया जा सकता है। कैसे, वो मैं बता चुका हूं तुम्हें। पहली चीज तो एसेट्स बिल्डअप कर दिए, तो यहां से उन एसेट्स के थ्रू पैसा कमाना चालू कर दिया। कंप्यूटर वम्प्यूटर दिलवा के भी कई बार होता है, ये जो, अ, टिकट बुकिंग करवाने वाली चीजें होती है ये सब करवा दिया जाए। डेवलपमेंट कम्युनिटी एसेट्स के थ्रू वो डेवलप होंगे तो वहां पे भी लेबर लगेगा, अ, कंस्ट्रक्शन ऑफ हाउसेज और सैनिटेशन होगा तो वहां पे भी लेबर लगेगा, और इससे एम्प्लॉयमेंट जनरेट किया जा सकता है। Now finally मैं इस चैप्टर को एंड करना चाहूंगा एक लास्ट चीज बताकर कि प्रोग्राम्स आखिर कौन से हैं। You don't have to go in detail, you just have to know कि प्रोग्राम्स कौन-कौन से हैं। एक है national rural employment guarantee act 2005 का था ये, then prime, uh, prime minister वही प्रधानमंत्री रोजगार योजना थी, एंड then स्वर्ण जयंती शहरी, शहरी रोजगार योजना। ये कुछ ऐसे प्रोग्राम्स हैं एम्प्लॉयमेंट जनरेशन प्रोग्राम्स जिनको तुम एग्जाम्पल्स में लिख सकते हो।
ये चैप्टर के अंदर जो टेक्निकलिटी थी वो भी मैंने बता दी, जो मुझे लगता था एक्सप्लेन करना है वो भी मैंने एक्सप्लेन कर दिया। बाकी छोड़ा मैंने कुछ भी नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। बस तुम्हें इन नोट्स से एक बार गो थ्रू होना है इस वीडियो को देखने के बाद। तो तब तक के लिए बहुत सारा प्यार और धन्यवाद।